बच्चों, आज हम Class 7 Rainbow का Lesson 8 पढ़ेंगे, जिसका नाम है महात्मा गांधी। इस चैप्टर में हम महात्मा गांधी, जो कि हमारे राष्ट्रपिता थे और जिनको हम लोग प्यार से बापू भी कहते हैं, उनसे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें, उनके जीवन से रिलेटेड और उन्होंने हमारे देश के लिए क्या-क्या किया, ये सभी चीज़ें हम इस चैप्टर में जानेंगे और सीखेंगे। तो चलो हम लोग इसका हिंदी अनुवाद सीखते हैं। In India we call Mahatma Gandhi as Bapu और राष्ट्रपिता। इन इंडिया यानी कि भारत में, we call Mahatma Gandhi, हम महात्मा गांधी को बुलाते हैं या कहते हैं, क्या कहते हैं, बापू और राष्ट्रपिता। भारत में हम महात्मा गांधी को बापू या राष्ट्रपिता कहते हैं। His full name was Mohandas Karamchand Gandhi. उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। He was born on 2 October 1869 at Porbandar in Kathiawar, Gujarat. वह 2 अक्टूबर 1869 में काठियावाड़ गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर उनका जन्म हुआ था। His father's name was Karamchand Gandhi. उनके पिता का नाम करमचंद गांधी था। His mother's name was Putlibai. उनकी माताजी का नाम पुतलीबाई था। His wife was Kasturba Gandhi. और उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी थी। Gandhi ji lived the life of a common man and kept himself away from luxuries. Gandhi ji अपने जीवन को एक कॉमन मैन यानी कि एक आम इंसान, एक साधारण इंसान की तरह जिए and kept himself away from luxuries और अपने जीवन को भोग विलास से बहुत दूर रखे। He was very honest and truthful from his childhood. Honest का मतलब होता है बच्चों ईमानदार और ट्रूथफुल का मतलब होता है सत्यवादी। वह बचपन से ही बहुत ही ऑनेस्ट यानी ईमानदार और सत्यवादी थे। Once he read the story of Shravan Kumar. एक बार उन्होंने श्रवण कुमार की कहानी पढ़ी। Shravan used to carry his old and blind parents in basket slung on a bamboo yoke. Shravan Kumar अपने माता-पिता को बांस से बनी एक तराजू में, जो कि उनके माता-पिता अंधे थे और बूढ़े थे, उनको उसमें कैरी किया करते थे या ढोया करते थे। Gandhi ji was deeply touched by his devotions toward his old parents. Gandhi ji was deeply touched. Gandhi ji उनकी श्रद्धा से डीपली टच्ड यानी अंदर से बहुत ज़्यादा टच हुए, उनको अंदर तक ये बात लगी कि वो अपने माता-पिता के प्रति कितने डिवोटेड थे, कितने समर्पित थे। He decided to be like Shravan and serve his parents. He decided to be like Shravan, वह श्रवण की तरह बनने के लिए डिसाइड किए, निर्णय किए, एंड सर्व हिज पेरेंट्स, और अपने माता-पिता की सेवा की। He went to England to obtain a law degree. वह इंग्लैंड में पढ़ने के लिए गए। क्या पढ़ने के लिए गए? लॉ, यानी कि वह वकालत की डिग्री प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड गए। After obtaining his degree he return to India in 1893। After obtaining his degree यानी कि अपनी डिग्री को प्राप्त करने के बाद, ऑब्टेन मतलब प्राप्त करने के बाद, ही रिटर्न टू इंडिया, वह इंडिया वापस आ गए 1893 में। He was restless to see countryman suffering under the foreign rule. Restless का मतलब होता है बच्चों परेशान या व्याकुल। वह व्याकुल हो गए टू सी हिज कंट्रीमैन, अपने देशवासियों को देखकर जो कि सफर कर रहे थे, झेल रहे थे, अंडर फॉरेन रूल, विदेशी शासन के द्वारा जो कि झेल रहे थे, उनको देखकर गांधी जी बहुत परेशान हो गए। So he devoted his entire life for the upliftment of the poor and to free his country from the clutches of British rule. So he devoted his entire life, इसलिए उन्होंने अपने पूरी लाइफ को डिवोट कर दिया, समर्पित कर दिया for the upliftment of the poor, गरीबों के उत्थान के लिए, and to free his country from the clutches of the British rule, और अपने देश को ब्रिटिश रूल के यानी ब्रिटिश शासन के क्लचेस से, पकड़ से मुक्त कराने के लिए उन्होंने अपने जीवन को डिवोट कर दिया, अपने देश के लिए समर्पित कर दिया। He led the freedom movement against the British government and started Satyagraha, non cooperation movement, Dandi salt march, quit India movement and civil disobedience movement. He led the freedom movement against the British government, यानी कि ब्रिटिश सरकार के खिलाफ उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किया और क्या स्टार्ट किया, जैसे कि सत्याग्रह आंदोलन, नॉन कॉपरेशन यानी कि असहयोग आंदोलन, दांडी मार्च साल्ट यानी कि दांडी यात्रा, क्विट इंडिया मूवमेंट यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन एंड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन। यानी कि ये सभी चीज़ें गांधी जी ने भारतीयों को अंग्रेजों से मुक्त कराने के लिए शुरू किया। Ultimately India got freedom on fifteenth August 1947। Ultimately मतलब अंततः, India got freedom on fifteenth August 1947 और अंत में भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हो गया या भारत को आज़ादी मिल गई। Mahatma Gandhi is known for his principles of non violence all over the world. Mahatma Gandhi अपने नॉन वायलेंस यानी कि अहिंसा के सिद्धांतों के लिए ऑल ओवर द वर्ल्ड यानी पूरे विश्व में जाने जाते हैं। He led a sanity life and was against all sort of injustice and inequalities prevailing in the society. He led a sanity life यानी कि वह विवेक चित्तपूर्ण जीवन को का नेतृत्व किया उन्होंने, and was against all sort of injustice और वह हर प्रकार के अन्याय और इनइक्वलिटी यानी कि असमानता या भेदभाव जो कि प्रिवेलिंग इन द सोसाइटी जो हमारे समाज में फैली हुई थी उसके खिलाफ थे। He wanted to establish Ram Rajya, वह राम राज्य की स्थापना करना चाहते थे। By Ram Rajya he meant the kingdom of God. Ram Rajya से उनका मतलब किंगडम ऑफ गॉड यानी कि भगवान का राज्य से मतलब था। For him Ram and Rahim were the one and the same deity. उनके लिए राम और रहीम एक ही भगवान थे। For his great contribution to the country Indians call him the father of the nation और Bapu. For his great contribution to the country, उनके इस देश के महान सहयोग के लिए इंडियंस कॉल हिम, भारतीय उनको बुलाते हैं, क्या बुलाते हैं? फादर ऑफ द नेशन, राष्ट्रपिता और बापू, या उनको बापू के नाम से बुलाते हैं। He was assassinated on thirtieth January 1948 by Nathuram Godse, यानी कि 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने उनकी हत्या कर दी। सिंस देन, तभी से thirtieth January is observed as martyrs day in India. तभी से 30 जनवरी को भारत में शहीद दिवस मनाया जाता है। तो बच्चों, उम्मीद करता हूँ इस चैप्टर से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और महात्मा गांधी के लाइफ से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें जानने को मिली होंगी। साथ ही साथ हम लोगों ने बहुत सारे नए-नए शब्द भी सीखे हैं। तो ये वीडियो आपको जरा से भी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और चैप्टर के लास्ट में कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं तो इसको अपनी कॉपी में लिखकर याद करने की कोशिश करें। आगे आने वाले चैप्टर के भी वीडियो इस चैनल पर आते रहेंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Bye bye, thank you.